तो हमारा जिसे चैप्टर नमबर 1.4 है जिसको हमने अनकंप्लीट रख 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 था तो चुकि इसके पहले बहुत सरे चैप्टर थे उसके रिक्वेस्ट आने लगे थे इसलिए हमें इसको बीच में छोड़ना पड़ा था तो आज मैं आपके लिए लेक्ट लेकिया हैं हू लाइट यानि की प्रकास और 1.4 का चैप्टर नमबर 1.4 है और लाइट से रिलेटर जैसे रिफ्लेक्शन है रिफ्लेक्शन है इसमें किस तरह से कैसे इमेजिस बनते हैं वो सबाज हम लोग यहां पर देखेंगे चुकि जो आपके स्लेवस में है उसी के अकॉर्डिंग आ ढंग है तो हमें क्या समझ में आता है कि आ कि बर गिरने से पर őं हम झाना होता है और हम मैं दिखाया परती है हमारी प्रकास नहीं है भस्तू पर प्रकास की तरह मिबस्तू और चथा भी हन code इस से तं़चे ओं आँ मारे थिष्लेक्शन होता है जिसकी कारण बस्तू हमें प्रकास किया है लाइट किया है तो लाइट किसी बस्तु कैसे देख पाते हैं तो अभी हम यहां पर जानेंगे कि कैसे हम किसी बस्तु को आसानी से देख पाते हैं तो प्रकास के परावर्तन की कारण कोई बस्तूय हमें दिखाई परते हैं किसी चीज से प्रकास नहीं निकलता प्रकास उस पर बस्तूय को पढ़ती है तो उसका इमेज बनता है तो वट जाद की किरन कई तो इस घटना को प्रकास का प्लें सर्फिस है और इसके उपर कोlls एक घड़ा और यह वैस सी चला गया तो इसी को कोई प्रकास का पड़ावर्तन काते हैं ठीक है यानि कि कहा सकते हैं क्या कि वेन भी मॉप लाइट ट्रावलिंग थूए मेडियम लाइक एयर या फिर स्ट्राइक सर्फेस जैसे कि किसी वाल या फ्लोर से टक्रा कर या फिर मीडर और एनी थीन इराउंडर कि कोई भी चीज हो हमारे आस पार जूसरी सटक्रा कर सम लाइक ब абсолют рад बहूंस्यδं बैक बांसे बैक हो जाती आए कि इसको का जाता है उसको प्रकास कि कि नैंकि सट्राप पड़े कि तब इसको की बार कब हैं और तृम देग्ट कराफी वह फिर फिर उसी मीडिया में वह वापस चला जाता है तो इडिस ग्राइबी विद बासिं फिर बांसिंग बालो को डालेंगी कि सुरी बांसिंग बांसिंग बैक होगा यानि कि जितने स्पीड से जितने फोर से आप बॉल को वहां पुछ करके डालते हैं उतनी ही फोर से वो फिर से आपके पास आएगा से मेया यहां पर भी केस वैसा ही है कि इदी इंसिडेंट रेज गई है लाइट केई इंसिडेंट रेज यादी किसी प्रवर्तक सता से टक्रा कर फिर उसी दिसा में वापस चले जाती है या फिर इधर से आया फिर इधर से चला गया मिंस कि यहां से एक टक्रा कर फिर वैसे ही चला गया तो इसी को ही हम प्रकास का प्रवर्तन कह सकते हैं यह matter of fact इस पर डिपेंड करता है क्या कि all surfaces reflect light जितने surfaces हो लाइट को reflect करते हैं तो हम कैसे समझेंगे जैसे के plane mirror को ही idle माना जाता है plane mirror हमने देखा है ना plane mirror हमारे घर में है हमारे असपास है तो हम plane mirror से जिसे हम अपना image देखते हैं तो बहुत आदर रफ्लेक्टर के रूप लाइट को हम ऐसे क्लिक सकते हैं कि when a ray of light traveling in a medium strikes of the incident ray bounces back into the first जितना ray of bouncing जितना ray of light आया वो bounces back हो गया this is bouncing back of lighting in the same medium is termed as reflection of light इसी को ही reflection of light की नाम से जाना जाता है यानि प्रकास का पड़ावरतन ठीक है definition आपके बुक में है तो यहां मैं इसलिए नहीं लिख रही हूँ और तो आप देख लीजेगा कुछ आसुबिदा होने से आप मुझे पूछ सकते हैं कोई दिख करते हैं regular और irregular reflection कि इसको कहते हैं चुकि हम लोग क्या जानते हैं कि यूजरली हमारे पास दो काइं टू काइंड्स अपू रिफ्लेक्शन होते हैं नेचर उनकी reflecting surfaces को देख का टू काइंड्स अफ रिफ्लेक्शन होते हैं पर यह प्रकास का परतन दो तरीके से होता है एक रेगुलर रिफ्लेक्शन जिसको बोलते हैं या फिर दूसरे को बोलते हैं एक रेगुलर रेगुलर रिफ्लेक्शन उसको कहा जाता है कि वेरा बीम ऑफ लाइट फॉल्स और वेरी वेल पॉलिश सर्फिस यादि कोई जैसे माना कि यह बोर्ड ही है काफी स्मूथ है और सर्फिस है तो यहां पर कोई एक बीम ऑफ लाइट पड़ता है तो फिर से वह ऐसे ही बाउंसिंग बैक हो जाएगा ठीक है तो उसको हम लोग कहेंगी क्या कि यह रेगुलर रिफ्लेक्शन हुआ या अनिवेंट कह सकते हैं कि जब किसी ऐसे सर्फिस पर पढ़े यह जैसे इंसिडेंट एंगल होगा उतना ही रिफ्लेक्टेट एंगल होगा लेकिन जब हम किसी ऐसे परवर्तक सता पर प्रकास की किरने पड़े जहां से वह इदा उधर चिटक जाए यानि कि मालिजर किसी खुर्दरे सता से प्रकास की किरने तकड़ाती है तो या तो वह ऐसे कराहईगे irregular reflection प्लेंग्त मिर्स कैं तर्म तो ऊपर का सब्सक्राइब है। यह आंग्त की आंगल कया है यानि की जो हम इसको कैसे समझेंगी कि रिगुलर इफ्लेक्शन हो रहा है हम यहां पर विदेख ते महीं है जैसे कि माजी जी एक हम possono लेते हैं mm यहां पर मैने एक निरो ड्रो किया ठीक है m और em dash ठीक है उसके बाद क्या किया किया कि a a-e-g इंसिदेन्ट रें यह मिरर है यह मिरर है m और em dash है तो यह एक हिस्ता पॉलिष होता है और माना कि यहां से एक प्रकास की किरने आई यहां से माल लिजे कि मैं यहां पर एक किरने भेज रहें प्रकास की किरन तो यह सेम एंगल बनाते हुए यह ऐसे चले गई या फिर आप इसको ऐसे भी क्लोज भी लिख सकते हैं जैसे यह प्रकास की किरन है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकत है ठीक है तो यह है यह एम और एम डस है ठीक है यह है ओ पॉइंट ऐसा जहां पर यह जाकर दोनों रेस मिल रही है ठीक है तो ए माल लिया कि यह है और ओपीज रिफ्लेक्टर डे इंसिदेंट रे यह हुआ और यह है रिफ्लेक्टर रे तो आप देखेंगे क्या कि इंसिदेंट रे को यदि हमाल लेंगे यह आई यदि इसको आई माल लेते हैं ठीक है तो यहां पर मैं एक अभिलम ब्रॉक कर रही हूं यानि कि इसको नॉर्मल कहा जाता है जहां पर एक पॉइंट पर यह दोनों मिल रहे हैं तो आप देखें क्या कि यह जो एंगल है वो यह एंगल दोनों इक्वल होते हैं यानि इसको हम आई माल ले और इसको आर माल ले तो देखेंगे क्या कि इंसिदेंट रे यादि हम ए ओ और और एन माल लेंगे यहां पर तो हम देखेंगे क्या कि एंगल A, O और N is equal to I और angle angle B, O, N is equal to R यह है incident ray और यह है reflected ray ठीक है? तो यह दोनों जो ray है यह दोनों equal angle बनाते हैं equal angle यह लोग बनाएंगे यहाँ पर ठीक है? तो हम लोग क्या समझेंगे? यह regular reflection में incident ray और reflected ray दोनों ही equal होते हैं यह सिर्फ और सिर्फ only regular reflection में ही हमें images बनते हैं regular reflection ना हो तो images नहीं बनेंगे यदि irregular reflection हो तो प्रकास की किर्णों का पुन पड़ावर्तन नहीं होता है जिसकी कारण images अच्छे से नहीं बनते हैं यह आप ध्यान में रखिएगा तो प्रकास के प्रावर्तन के कारण ही इसके दो नियम यहां पर आते हैं यानि कि प्रकास के प्रावर्तन के दो नियम होते हैं फर्स्ट है क्या है कि the incident ray the incident ray and the reflected ray and the normal normal जो यह है drawn at the point of incident incidents at all lie in same plane same plane में ही होता है यह यानि incident ray जो हुआ है और जो reflected ray हुआ है और यह जो अभिलम जो draw किया है वो same plane में ही होता है दूसरा क्या कि the incident angle is equal to the angle of reflection यह दोनों ही बराबर होंगे यह दो नियम होने चाहिए तभी प्रकास का प्रावर्तन होगा अब plane mirror में किस तरह से इमेज बनता है वो भी देखते हैं इक ऐसे plane mirror formation of image by a plane mirror तो एक plane mirror में किस तरह से एक समतल दरपन में किस तरह से images बनता है उसको हम लोग यहां पर देखेंगे जैसे मैंने एक ray diagram किया है आपके बुक में भी a ray diagram है उसको आप देखी या नहीं यहां पर भी आप देखके समझ सकते हैं यहां पर हम मैंने बनाया कि एक o एक ऐसा point है suppose o with the point of object in front of plane mirror यह plane mirror है और इसकी point में यह है हिस्सा इसका polish है यह हिस्सा इसका open है ठीक है तो o एक ऐसा point है जहां से एक plane mirror जो m1 और m1 एक M to a plane mirror है वह एक ऐसा point है in front of mirror और consider two rays two rays जैसे o a और o b o a और o b मालिया जाए कि यह o a है यह देखे o a और o b है यह दोनों क्या reflected ray है incident ray है mirror के उपर पढ़ रही है तो हम यहां पर देखेंगे कि यह reflect होके क्या किया एसी बनाया और b d बनाया reflection incidence ray है o a और o b reflected ray है a c और b d ठीक है angle क्या बना रहा है incidence यह दोनों equal angle बना रहा है incidence ray और reflected ray incidence angle और reflected angle ठीक है उसके बाद हम देखेंगे कि यह लोग यदि हम इस इस rays को यह जो rays है हमारे पास a c है और यह b d है इसको आगे तक बढ़ा देते तो हम देखेंगे क्या कि यह दोनों जाके किसी एक point पर जाके मिल जाते है इस point का नाव हमने रखा है आई जहां पर यह मिल रहे है यह दोनों ray वहीं पर ही मिल रहे है तो वहीं पर ही एक image बनता है देखें तो यहां mirror के back हिसम image बन रहा है और उसके बाद फिर यहां से हमें यहां पर भी image बन रहा है यानि हम देखेंगे क्या कि behind the mirror eye पर एक image बन रहा है from the reflected ray appear to be coming यहां से हमें पता चल रहा है कि reflectator वहां से आ रहा है तो i क्या है एक virtual image of the object का o का क्या है आई एक virtual image है virtual मतलब जैसे कि यह इसका ही दोनों equal होता है ठीक है तो यह virtual image बन रहा है तो हम देखेंगे कि on the measuring of the distance of the object o के distance को measure करेंगे हम पाएंगे क्या कि mirror से distance are found to be equal o P is equal to I p हम यह पाएंगे कि यह दोनो distance equal है हमारी आखे क्या देख पा रही है यहाँ सेEr reflectator हो करेंगे यह हम यहां से देख पा रहे हैं हमें समझ में आते है कि यह पर image बना है चुकि हम यहां से ऑ फीर Paul यहां पर यहां पर यहां पे यहां पर यह यहां ठीक है यहां एक पॉइंट है जहां से पॉइंट पॉइंट पर मिलते हैं जहां पर क्या हुआ की दोनों एक दुसरे के सांथ मिल जाते हैं वह पॉइंट है है आट यहां मैंने से यहां पर लिखा है मैंने फिर देखेंगे हम मुग कि जू जितना जितनी जितनी लंबाई है जितना साइस का यह है उतना हृओं साइस का यह जितन ने अच्द से देख रहे हैं कि हम मेर के पीछे से दिखाई देता है पर इमेज यहां बर्चुल बनता है कालपनिक जिसको कहते है वह एक इमेज यहां पर बन रहा है यह है माली जे की ए इन एन वन एक अभीलम मैंने ड्रॉप किया है यह नॉर्मल करिये इसको ड्रॉप कर देंगे तो हमें पाएंगे दोनों ए यहां पर इमेज बनता है ठीक है बहुत दोनों जो पॉइंटे गीशाट में होते हैं इस तरह से इमेज बनते है फिर में पशकिया रिएल मेंाई जो होता है इस्क्रीन पे दिखाया जाता है तो वह सब क्या होते है वो रियल इमेज होते हैं यह क्या होता है कि we are able to see the rays of light light coming from the projector प्रोजिक्टर से हम लोग देखते हैं क्या कि एक rays of light आ रहा है और उसके बाद वह स्क्रीन पे पड़ता है तो इस तरह से हमें वह रियल इमेज बना के दिखाता है तरस्तर rays of light often being reflected by a mirror actual meet at a point to form an image called real image डियल इमेज वहाँ पर जाके यहीं मिलता है तो इसी point को हम लोग रियमेज करते हैं such image can be formed on a screen screen पर इसी तरह का ही image बनता है virtual image बनता है intersection of light rays दो दो rays of light जैं मिल रहे हैं उनके कारण इस virtual image बनता है behind the mirror अच्छा यह धियान रखिएगा and the path of rays coming from the virtual image जो हमें क्या लगता है कि वहां से वो virtual image से वहां से rays of light आ रहे हैं लेकिन real image में कहां बनता है the actual intersection of rays of light वह actual वास्तवी जो किरने जाके मिलती है न वहीं पर ही image बनता है और वहीं से ही ray of light आती है यह क्या होता है continuous lines होता है real image always inverted होता है और upside down real image upside down होता है inverted होता है जब कि virtual image क्या होता है formation sheet होता है it is always erect यह differences है जैसे आप से पुछा जाए कि plane mirror पे किस तरह की images बनते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं कि virtual और erect बनता है same size का बनता है that of the object जैसे है mirror में हम अपने वही same size में देख पाते हैं हमें न बड़ा दिखाय देता है न छोटा दिखाय दिखाय देता है ऐसी बात नहीं है यह जाएंगे तो बहुत जगा पर mirror का ही बहुत सारे ऐसे mirror भी हैं कोई ऐसे lab में जाएं या फिर कोई ऐसे science project वेगरा में देखेंगे तो वह अलग लग तरह की image बनाते हैं तो वह इस image में नहीं जिस आईने में आप अपने आपको देखते हैं वह आपका बनाता है कि virtual image बनाता है और same size का होता है जैसा object होगा वैसा ही image बनेगा as far behind the mirror mirror की बहुत दूर बनता है as is the object in front of the mirror हमें क्या लगता है हम object की mirror के सामने mirror के सामने होते हैं और image बनता है काफी दूर laterally inverted if the object is not symmetrical inverted आपको समझ में आएगा inversion के रूप में जो हम पढ़ेंगे तब inversion क्या होता है जैसे आपने देखा होगा कि यदि आपको plane mirror के सामने खरे हो तो आप देखेंगे कि आपका left hand appears to be right और right hand appears to be left दोनों वाइस वर्षा दिखाए देगा मतलब क्या है एक दुश्रे से वह ऐसे एदिमान लीजे कि R लिखा है आर लिखा है तो हमें क्या दिखाए देता है वो इस तरह से दिखाए देता है ठीक है यह inversion हुआ है यह जो सच इंटर्चेंज ओप दे लेफ्ट और राइट साइड इस तरह से इसको नॉन स्यमेट्रिकल बोलते हैं औबजेक्ट इस इमेज दू रिफ्लेक्शन अफ लाइट बाइप लिए प्लीन मिरर इसको लेटरल इंवर्जन ऑफ लाइट इसको लेटरल इंवर्जन ऑफ बोलते हैं यह सब क्या हैं जो बनते हैं यह इन्वर्जन के रूप में बनते हैं आपने देखा हुआ कि जो एंबूलेंस वर्ड होता है वो पिंटिट किया जाता है कह एक चेंपा घ्यां को है उता है जब कहले तो आप सब्सक्राइब कर शेपक पिछहेल सहा consultants तो यह लेडरल इंबर्जन कारण जो एम्बूलेस जो वर्ड होता है, वो हमेशा उल्टा लिखा जाता है, ताकि वो जाके जो आगे की जो पर्षन है, उसके मीरर में वो चीज सीधा दिखाए दे और वो रास्ता दे दे, यही एक कारण है, प्लेन मीरर में एम्बूलेस प्र तो ड्राइबर जो इन फ्रेंट में होता है सामने की तरफ तो इस तरह से यह लेडर इंवर्जन हुआ तौ तरह से कितने इमेजस बनते हम, तो ड्राइबर के यह लाग जायों यह दो मिरुप हो तो वहां पर इमेजस बनेगा और पर किस तरह से यहीं है लोगानेश इह दूखे का माली जी कहनас रो रहा है मतलब इनका जो रिफ्लेक्शन सर्फेस ही और नहीं बनेंगे लोगानेश से ने तो यहां से इंस्टेंट ट्रे पढ़ा फिर रिफ्लेक्ट हुआ यह बनाया आइंगल यह बनाया इंगल यह इस मेरर का रिफ्लेक्शन का काम के बाद इस मिरर में बनात हुआ एक तूसरा यहां गहार तो दो यहां से निकल रहे हैं उसका इमेज निकल रहा है इसमिरे कर दूसरा फिर यहां गया गया तौ के वो वो यहाँ जाके बना रहे हैं फिर यहाँ पर इसमें इसका रिफ्लेक्टिंग संस्का इसका इसट consent और यहांे में बना तो इस तरह से कितने सारे इमेजेज इक क시면 एक दुसरेकर फ्रांट में प्वेस्ट कर दिया जाए रुक्षछण तो क्या होगा इसका इसा का इंसडेंट्रेश और फिर इस मीरर का रिफ्लैक्टले उसका इंसडें बन जाएगा उस्का इंसडेंट्रे इसा इंसडेंट्रे बन जाएगा तो उजब स bakın इसandrоже ili श्मेटर को बहुत सारे मीजे आचिंड इसенный मेंyrล की जाए हो तो यहां परमाल लिया ज़ाया है में तो इसको यह देखना पड़ेगा यही डिपेंड करता है तो नंबर आप इमेजेस और फॉर्म एदि माल लिया जाए कि नंबर आप इमेजेस होगा 360 360 डिग्री एंगल बनाएगा बाइगा थीटा माइनस वन और यह बनाएगा यह बनाएगा तो क्या होगा 360 बाइगा थीटा ठीक है तो माल लिजे कि थीटा हो गया जीरो डिग्री तो टू मीडर आप प्लेस पार्लेल तो इच अदर केस्वान में तू मेरलन तू मीडर को प्लेस कर दिया पार्लेल साइड में देन इंफनेट नंबर आप वो इमेजेस औ अनंथ इस पॉजिशन黨न इन पॉइंट जय सरक आपको बतायां तो इस तरह से क्या बनेंगे बहुत सारे इमेजेस बनेंगे पैना case 2 में यदि माल लिया जाए कि theta is equal to 90 degree माल लिया जाए तो यहां पर हमें इस angle में हमें when two mirrors are placed perpendicular to each other perpendicular यदि parallel रखा जाए तो क्या होगा parallel रखने पर infinite number of images बनेंगे perpendicular रखा जाएगा तो हमें क्या बनेगा four images are formed चार images बनेंगे ठीक है यदि माल लिया है कि n is equal to theta n is equal to 360 by theta है और theta is equal to माल लिया जाए 90 degree 90 degree मतलब एक दूसरे के perpendicular ठीक है और यदि parallel होगा theta is equal to 0 degree हो जाएगा तो क्या होगा parallel होगा तो उसमें infinite number of images बनेंगी यहां पर यदि theta is equal to 90 degree होगा तो हमें मिलेगा 90 degree तो यहां पर हम 90 degree का मान डख देते हैं तो हमें चार images मिलेंगे four images are formed ठीक है तो इस तरह से हम images निकाल सकते हैं दी कब condition क्या होगा कि जब perpendicular रखा जाए तब four images बनेंगे और यदि वह parallel रखा जाए तो infinite number of images बनेंगे यह रखने के उपर depend करता है कि mirror को किस कैसे रखा जा रहा है plane mirror का application क्या हो सकता है कि हम बहुत सारे plane mirror का यूज करते हैं अपने bedroom में, washroom में, showroom में या optician room में भी तो इंक्रीज दे एफेक्टिव लेंग्ट अप दे रूम रूम की एफेक्टिव लेंग्ट को बढ़ाने के लिए showroom बगरा में भी यूज किया जाता है तकि showroom बगरा हो काफी चमकदार दिखें और periscope बगरा में भी यूज किया जाता है जो कि 45 डिगरी अंगल पर बना के रखा जाता है और वर्टिकल साइड ओफ लॉंग ट्यूब जैसा कि आपके बुक में इमेजेज हैं देखें यहां पर जैसे images है जैसे यह periscope जैसे है एक image भी यहां पर डिखाए दे रहा है तो इस तरह से जेड अकार का बना होता है यह और यहां से हम यह आँख नगागा के रिखेंगे तो जो incident ray है यह यहां से मालिजे को एक ray है यहां से आ रहा है तो हमें वह दिखेगा और अमारे आमकहों पे आसानी से गहाँ यहां पर एक मिरर होगा यहां से यहां से यहां और यहां और यह हूं और इ resonator था यहां से टीन अ मधे गया है RIGHT यहां और यहां इकार के होने कारण हम बहुत दूर तक की जैसा कि आपको डाइग्रोम में दीखा गया है और वर्टिकल साइड सो लॉंग क्यूब होते हैं तो टू अपोजेट इंस होते हैं इसके तो परिस्कोप परिस्कोप अनेवल तो यूज सी ऑब्जेक्ट्स ओबर और स्टेकल बहुत दूर ते के अब्जेक्ट को भी लोग द अलग अलग होगा तो अलग तरह की इमेज्ज हमें बनते हुए दिखेंगे थीता कमाल अलग हो जाता है जैसे कि यहां पर पर फॉर्टिफव डिग्री हो गया और सरफ केलोस्कोप में हो गया 60 दिगरी के एंगल पे हो गया तो इसमें 3 इस्ट्रिप प्लें मीर्र का तीम इ इमेज बनाते हैं और टैप टूब इसे दर टूब की तरह होता है और एक स्मॉल यादि आप देखेंगे ट्राइंगुलर ट्यूब को और चैदी कलर पीसे सब रख देंगे बीच के तो आपको देखने में देन दर इमेज इस आर फॉर्म दारिंद ट्यूब इस कोबड़ वि इसमें केलोस्कोप में दिखाए देता है उसको रोटेट करने पर चुकि उसका एंगल होता है कितना 60 दिगरी पर होता है इस तरह से मीरर को प्लेस किया जाता है कि वह मुल्टी कलर इमेजेज आर हमें दिखाए दे इस तरह से हमारा यह ए रिफ्लैक्शन अफ लाइट का इ कारणी इमेजेज बनते हैं यानि कि बस्तुए हमें दिखाए पड़ती है ठीक है तो इस तरह से हमारा यह रिफ्लैक्शन अफ लाइट आज कंप्लीट हुआ और नेक्स वीडियो में रिफ्लैक्शन अफ लाइट में मिलेंगे तब तक आप इसको ध्यान से स्टाडि करिया आप लोग अच्छे से समझ में आ गया होगा नहीं भी आए तो आप मुझे कमेंस के में पूछ सकते हैं तब तक आप ठीक से रहिए और ध्यान से पढ़ाई करिये थैंक्यू